हर्याना के नूह में 31 जुलाई को हुई हिंसा और बजरंग दल के नीता प्रदीप शर्मा के हत्या में बड़ा खुलासा हुआ है पहली बार पूरी हिंसा में आम आदमी पार्टी के नीता का नाम सामने आ रहा है हर्याना में आम आद्मी पार्टी के संयोजग जावेद एहमद पर भीड को उकसाने और हत्या की संगीन धाराओं के तहट F.I.R. दर्ज करने अमामला सामने आया है BJP ने दावा किया है कि गुरुग्राम का रहने वाला है प्रदीप और प्रदीप की भीड में पीट-पीट कर हत्या की गई थी उसमें मुख्य आरोपी जावेद एहमद आम आद्मी पार्टी का नेता है ये दावा दिल्ली BJP के अध्यक्ष विरेंद्र सजदेवा ने किया है विरेंद्र सजदेवा ने ट्वीट करते हुए आम आद्मी पार्टी पर भी सीधा हमला बोला इतना ही नई दिल्ली से सांसत प्रवेश सिंग वर्मा ने ट्वीट करते हुए जावेद एहमद को हर्याना का ताहिर हुसेन बताया आपको बता दें सोहना के प्रदीब बजरंगल करे करता थे और F.I.R के मुताबिक घटना वाले दिन वो अपनी गारी से लोट रहे थे इसी दौरान भीर्ड ने उन पर हमला किया जिसका नेतरत व जावेद एहमद कर रहा था तो बड़ा खुलासा इस वक्त हो रहा है हलांकि पाकिस्तान से connection नू हिंसा का जरूर सामने आया था लेकिन अब इसका आम आदमी पार्टी connection सामने आ रहा है नू हिंसा में involved एक शक्स जिसका नाम जावेद बताया जा रहा है वो आम आदमी पार्टी का कारे करता निकला बीजेपी ने ट्वीट करते हुए पूरे मामले की जानकारी दी हिंसा में नाम सामने आने के बाद आप ने था जावेद एहमद की सफाई भी सामने आई है अपने उपर लगे आरोपों को जावेद एहमद घलत बता रहा है और कहा कि वो लू इंसा में शामिल नहीं था बीजेपी उन्हें बदनाम करने की साज़श रच रही है साथी जावेद एहमद ने कहा कि वो किसी भी जांच के लिए तैयार है तो अब देखना होगा कि बीजेपी के आरोपों में आखिर कितना दम है चुंकि विरेंद्र सच्देवा का ये ट्वीट आपको दिखा रहे है कि किस तरीके से दिल्ली में ताहिर हुसेन हर्याना में जावेद एहमद की उन्होंने कंपैरिसन की और बड़ा आरोप लगाया जवेजी अब बीजेपी भी तरह तरह के आरोप लगा रही है कह रही है कि आम आदमी पार्टी में ऐसी ही लोग बरे पड़े हैं जो इस तरह से दंगा भड़काने का काम करते हैं और साथी साथ आपको ताहिर हुसेन से कंपैर किया जा रहा है दिल्ली के जो बीजेपी अध्यक्ष है वो भी इस तरह का बयान दे रहे हैं और तमाम जो बीजेपी के कारे करता है और सोशल मीडिया पर भी इस तरह की बाते की जा रही है आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया होगी? एक छोटी सी प्रतिक्रिया दूँगा मैं तो मैं किसी पार्टी पर ब्लैम और एलिगेसन नहीं लगाना चाहता तरह सवाल इस तरह इलजामों का साहिध इलजाम लगाने वाले गर एक बार सिर्फ एक बार दिल से अपने गरवाओं में जहाक के देख ले तो उनको जवाब मिल जाएगा कि कौन कहां कहां खड़ा है? कौन कितना बेदाग है? मैं कुछ नहीं कहूँगा सबका सबको पता है पुलिस ने आपको पूचा तो आपने बोला कि आप उनसे इन्वेस्टिकेशन में कॉपरेट करेंगे पुलिस के पास मैं खुद गया हूँ चलके मैं खुद पुलिस के पास चलके गया हूँ कि इसमें दोसी कोई नहीं बचना चाहिए और निर्दोस को किसी को बली ना चड़ा दे पुलिस ने क्या बोला फिर आप तो पुलिस ने कहा कि इसमें हम दोसीों कोई ढूंड रहे है तो मेरे से एसीपी साब ने सवाल करें कि सर आप से पूछ सकते हैं कि आप कहा थे जाविज जी आप कहा थे उस टाइम तो आप जाएंगे मुझे देवी ने लगता मेरे से की कोई दुस्मनी होगी कैई पर मिसरेंटर सेंडिंग हो जाती है किसी को देख के नाम लिखा दिया होगा जाविज रहमत की सफाई आपने सुनी टाइम्स नाउन अव भारत से उन्होंने का कि अरजांच के लिए तो जा रहा हूँ अपना हर तरीके से साथ दे रहा हूँ देखना होगा कि आखिर जांच में क्या तथ्य सामने आते हैं लेकिन बीजेपी सांसद मनुझतिवारी ने आम आदमी पार्टी पर फिर से जोरदार निशाना साथा लू हिंसा में आप नीता का नाव आने पर मनुझतिवारी ने हैरानी जताई और दिल्ली दंगे को याद करते हुए कहा कि दिल्ली की तरह हर्याना हिंसा का भी कनेक्शन आपके साथ जुड़ा है विरोधियों पर पलटवार करते हुए मनुझतिवारी ने कहा कि जो अब तक बीजेपी को हिंसा के लिए दोशी बता रहे थे अब वो इस खुलासे के बाद सच सबके सामने आ चुका है और उनका मुझ बंध है जानकारियां आ रही है वो हैरान करने वाली है अब ये जो जैसे ही ये घटना घटी मैं देख रहा था कि बहुत सारे लोग ये इलजाम लगा रहे थे कि ये चुनाव को दृष्टी में रख करके ऐसा ऐसा सब आरोप लगा रहे थे और आरोप बीजेपी के उपर भी लग रहा था अभी पता चल रहा है कि आम आदमी पाटी का एक सीनियर नेता जावेद नाम का वो खुद हत्या करने में और दंगा कराने में लिप्त पाया गया है आम आदमी पाटी का नेता और यहां से थोड़ा समय पहले आप दिल्ली के दंगों को याद करिए तो उसका मास्टर माइंड उसका मुख्य अभियुक्त वो भी आम आदमी पाटी का पारसत था सीनियर नेता था ताहिर हुसेन अब मैं ही सोचने को मजबूर हूँ कि ये हर्याणा का ताहिर हुसेन है क्या जावेद ये आम आदमी पाटी की और जो अभी अभी गठबंधन में गए है इनकी ये साजिस के तहट नूह का ये दंगा हुआ है क्या जो लोगों की हत्याएं हुई है मंदिर पर अटेक हुआ है निहत्य निर्देश लोगों को मारा गया है इस बीच आम आदमी पाटी के हर्याणा फ्रदेश अध्यक्ष सुशील गुपता ने आरोपी जावेद एहमत का बचाव किया है और सुशील गुपता का आरोप है कि हर्याणा सरकार जान बूचकर जावेद को निशाना बना रही है गुपता का आरोप है कि जावेद के जावेद मौके पर मौझूद महीं था तो जावेद के बठते कद से बीजेपि को दिककत हो रही है अब ये सफाई आम आदमी पार्टी की तरफ से सामने आ रहा है और इसी लिए हिंसा के वक्त क्यूंकि वहाँ पर जावेद थे नहीं तो आरूप लगाना बेबुनियाद है दलीलें दी जा रही है अब आपने जावीद को लपीदने की बादी जावीद जो बीएसपी से चुना और सुना से लड़ चुका जिसको 40 जार मोड मिली थी आजाद उमिद्वार के तोर पे 50 जार मोड मिली आप उसको अपने रास्ते से हाटा देना चाहते हैं क्यों? क्यों ऐसा हर्याना का मुख्यमित्री चाहता मैं आपको बताना चाहूँगा जावीद का नाम जो अफ़यार ने लिखा 31 तारीको राज को 10 बजे किसी व्यक्ति ने उसको सोना के अंदर दंगों का करते हुए देखा प्रन्तु जावीद का कहना है कि जावीद साड़े च्छी बजे सोना से निकल गए थे और अपने गाउं खानपूर गए वहाँ से करीब 10 किलो मिटर है और खानपूर से कुनानक लिए निकले साथ मिजे जो वहाँ से लगबग उसके रिष्तेदार का घर सो किलो मिटर है रिवासन टोल पर आट बज़के च्छी मिट पर पहुँचे सारे बॉंबे हाइवे की टोल्स के उपर उनकी उसी सी टीवी फुटेस